दोस्तों NIMS University NIMS University जो कि Jaipur में स्थित है, इस पर हमने जो पिछली कुछ वीडियोस बनाई हैं जिसमें आपको बताए थे कोर्सेज की कौन कौन से कोर्सेज UNIVERSITY करवाती है, UNIVERSITY कहां स्थित है, UNIVERSITY का रिव्यू क्या है। उसके बाद हमसे स्टूडेंट्स ने सवाल किए कि सर UNIVERSITY के अप्रूवल्स के बारे में आप बताइए। कुछ स्पेसिफिक अप्रूवल्स स्टूडेंट्स ने पूछा कि सर क्या हमें इस कोर्स में, इस UNIVERSITY में एडमिशन लेना चाहिए, क्या इस UNIVERSITY के पास ये अप्रूवल है। ऐसे कई सारे सवाल होते हैं स्टूडेंट्स के, क्योंकि स्टूडेंट्स अक्सर जो वेबसाइट पर जाके सर्च करना होता है या अप्रूवल्स तक जहां पहुंचना होता है वो नहीं पहुंच पाते हैं, तो वो मदद लेते हैं किसी दूसरे की। स्टूडेंट्स ने हमसे सवाल किए और हमने सोचा एक वीडियो बनानी चाहिए कि UNIVERSITY के पास क्या-क्या अप्रूवल्स हैं NIMS University के पास। हालांकि NIMS University के बारे में काफी डिटेल हमने वीडियो बनाई है, पिछली वीडियोस आप जरूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम उसका लिंक जरूर डाल देंगे ताकि आपको उसके इंफॉर्मेशन मिल सके। तो दोस्तों ज्यादा कुछ जानने के लिए NIMS University के अप्रूवल्स के बारे में बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों हालांकि हमारी वीडियोस को देखकर काफी स्टूडेंट्स ने काफी चीजें सीखी, काफी चीजों को समझा। स्टूडेंट्स अपने सवाल लगातार पूछते हैं, हम उस पर वीडियोस लेकर आते हैं और कोशिश करते हैं आपके सभी डाउट्स को क्लियर करने की। NIMS University के पास हालांकि कई अप्रूवल्स हैं, कई कोर्सेज UNIVERSITY करवाती है, बट इसका मतलब ये नहीं कि हम आपको कहें कि सीधे जाके आप एडमिशन ले लो। दोस्तों डायरेक्ट मुद्दा यह है कि आप UNIVERSITY विजिट करें, UNIVERSITY को देखें, जाकर इनकी फैकल्टी मेंबर से मिलें, फैकल्टी से जो स्टाफ हैं जो अलग-अलग कोर्सेज को जो एजुकेशन देते हैं जाके उनसे मिलें। आप किस कोर्स को करना चाहते हैं उसके बारे में समझें, UNIVERSITY का प्लेसमेंट देखें, तभी UNIVERSITY पर निर्णय लें कि एडमिशन आपको लेना है या नहीं लेना है। कंसल्टेंट्स की काफी कंप्लेंट्स होती हैं कि हमें हमारी कंसल्टेंसी नहीं मिलती, वो एक सेकेंडरी पार्ट है। अभी हम बात करेंगे यहां पर अप्रूवल्स की। दोस्तों UNIVERSITY के पास हालांकि कई अप्रूवल्स हैं। कोई भी UNIVERSITY जब चलती है, UNIVERSITY जब स्टार्ट होती है, सबसे पहले उसको यूजीसी पर अपना एक रिकॉग्निशन लेना पड़ता है, UNIVERSITY को यूजीसी अप्रूवल लेना पड़ता है। और इस UNIVERSITY के पास यूजीसी का अप्रूवल बिल्कुल है, मतलब यूजीसी मान्यता प्राप्त है। हिंदुस्तान में जितनी भी यूनिवर्सिटीज चलती हैं उन्हें रेगुलेट करने के लिए एक ही बॉडी है, वो है यूजीसी। यूजीसी पर लिस्टेड है तो मतलब UNIVERSITY मान्य है। उसके अलावा और भी कई सारे अप्रूवल हैं, जैसे BCI, bar council of India. Bar council of India का अप्रूवल है, मतलब आप एलएलबी, एलएलएम कोर्स UNIVERSITY से कर सकते हो, 3 ईयर कर सकते हो, 5 ईयर कर सकते हो, एलएलएम भी कर सकते हो। साथ में UNIVERSITY के पास मूट कोर्ट है, किस तरह से प्रैक्टिकल करवाते हैं, किस तरह से आपको एक्सपोजर मिलता है, वो आप UNIVERSITY जाएं और जाकर अच्छे से देखें। साथ में UNIVERSITY के पास है PCI, pharma council of India.
फार्मा काउंसिल ऑफ इंडिया का अप्रूवल UNIVERSITY के पास है। इसमें आप बी फार्मेसी कर सकते हैं या डी फार्मेसी कर सकते हैं, एम फार्मेसी भी कर सकते हैं। डिपेंड करता है UNIVERSITY के पास कितनी सीट्स हैं और आप किस चीज में एडमिशन लेना चाहते हैं, फीस क्या है और भी कई सारी चीजें आप जाकर UNIVERSITY को जरूर देखें। साथ में ही UNIVERSITY के पास है आईएनसी, इंडियन नर्सिंग काउंसिल, मतलब कि नर्सिंग काउंसिल का अप्रूवल है। आप यहां से बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं तो आप यहां पे एडमिशन ले सकते हैं। अपनी नर्सिंग जो कोर्स है बीएससी नर्सिंग, उसको आप बिल्कुल कंप्लीट कर सकते हैं। साथ में UNIVERSITY के पास एमसीआई, जैसे कि एमबीबीएस UNIVERSITY करवाती है, एमबीबीएस की सीट्स हैं UNIVERSITY के पास, एडमिशन लेती है। UNIVERSITY के पास खुद का हॉस्पिटल है। आप एमसीआई के तहत ही देखें तो एमबीबीएस में भी आप एडमिशन जरूर ले सकते हैं। साथ में ही UNIVERSITY के पास डेंटल काउंसिल से भी अप्रूवल है, मतलब UNIVERSITY बीडीएस जो कोर्स होते हैं, आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, डेंटिस्ट आप बनना चाहते हैं, तो उसके लिए भी डेंटल काउंसिल का UNIVERSITY के पास अप्रूवल है, उसमें भी आप एडमिशन ले सकते हैं। बट हमेशा जैसे हम बोलते हैं, बिना UNIVERSITY विजिट करे, UNIVERSITY को अच्छे से देखे, UNIVERSITY गए आप एडमिशन ना लें, जाकर फैकल्टी से आप जरूर मिलें और सभी तरह से जितनी आप तसल्ली कर सकते हैं तसल्ली करें, तभी UNIVERSITY की तरफ आप रुख करें एडमिशन लेने के लिए। साथ में है काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर, मतलब कि बी आर्क अगर आप करना चाहते हैं, बी प्लान करना चाहते हैं UNIVERSITY से, तो इन दोनों कोर्स में भी आप UNIVERSITY से एडमिशन ले सकते हैं। साथ में ही UNIVERSITY के पास एक और अच्छे एक अप्रूवल की बात बोलेंगे, एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज। जितने भी स्टूडेंट्स अब्रॉड से आते हैं, जितने भी स्टूडेंट्स बाहर कंट्री से आते हैं हिंदुस्तान में पढ़ने के लिए, एजुकेशन लेने के लिए, वहां पर वो एआईयू देखते हैं कि एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज में इस UNIVERSITY का नाम है या नहीं, इस UNIVERSITY का नाम है, UNIVERSITY ऐसा मेंशन करती है अपनी वेबसाइट पर। और भी कुछ छोटे मोटे अप्रूवल्स हैं UNIVERSITY के पास। बाकी जो मेजर जो आप लोगों ने हमसे सवाल पूछे थे कि सर हम लॉ में एडमिशन लें या ना लें, एमबीबीएस करना है या बीडीएस हमें UNIVERSITY करना है, नर्सिंग करना चाहते हैं या फार्मेसी करना चाहते हैं, एडमिशन हमें लेना चाहिए या नहीं, UNIVERSITY के पास अप्रूवल है या नहीं, इन अप्रूवल्स को UNIVERSITY की साइट पर जाकर भी आप बिल्कुल देख सकते हैं। पर फिर भी किसी भी तरह के सवाल अगर आपके दिल में आते हैं, कुछ डाउट्स हैं आपके दिल में, या कुछ आप जानकारी चाहते हैं, एडमिशन से रिलेटेड कुछ जानकारी चाहते हैं, या फिर आप चाहते हैं फीस से रिलेटेड, आप हमसे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप अपनी क्वेरी डालें या हमें व्हाट्सएप करें, हम कोशिश करेंगे आपके उन सवालों के जवाब देने की। दोस्तों अच्छा लगा आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो एजुकेशनल वीडियोस हम आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।